नमस्कार किसान भाइयों, Sayaji seeds की जैविक खेती सीरीज में आपका स्वागत है। आज के वीडियो का विषय है जैविक खेती में गंधक की कमी पूर्ति करने के तरीके। गंधक पौधों में nitrogen, फास्फोरस और पोटेशियम के बाद सबसे जरूरी है। यह पौधों के chlorophyll, विटामिन और एंजाइम के निर्माण में सहायक होता है और यह पौधों की वानस्पतिक और जड़ों की वृद्धि में मदद करता है। तिलहनी फसलों में तेल की प्रतिशत मात्रा बढ़ाता है। लहसुन, प्याज और सरसों वर्गीय पौधों में जो गंध आती है वह गंधक से बने पदार्थ ग्लूकोसाइड के कारण होती है। sulfur पौधों में ठंड और पाले से बचने के लिए सहन शक्ति को बढ़ाता है। मिट्टी में गंधक की कम उपलब्धता, बार बार खेती में उपयोग करने वाली मिट्टी में और गंधक मुक्त उर्वरकों का निरंतर उपयोग करने से यह कमी पाई जाती है और साथ ही फसलों के अवशेषों को जलाने से और अत्यधिक क्षारीय मिट्टी में यह कमी पाई जाती है। आइए देखते हैं फसल में गंधक की कमी के लक्षण। कमी के लक्षण आमतौर पर पहले नई पत्तियों पर देखे जाते हैं। नई पत्तियों में सिराई के बीच के भाग में पीलापन दिखाई देता है और दूर से देखने पर नई पत्तियां समान रूप से पीले रंग की दिखाई देती है। चलिए जानते हैं फसलों को गंधक की कमी से कैसे बचाया जा सके और गंधक की कमी पूर्ति करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए। सबसे पहले फसलों को गंधक की कमी से बचाने के लिए जमीन तैयारी के दौरान जैविक खेती में एकीकृत खाद प्रबंधन में उपयोग होने वाले कंपोस्ट खाद, केचुआ खाद, हरी खाद और जैव उर्वरक का उपयोग करें। बुआई से पहले बीजों को जैव उर्वरकों से उपचारित करके बुआई करें, जिसमें 1 किलोग्राम बीज को 10 ग्राम जैव उर्वरक से उपचारित करें और अंकुर को उपचारित करने के लिए 100 मिलीलीटर जैव उर्वरक को 10 लीटर पानी में मिलाकर अंकुर को 30 मिनट तक भिगोकर बुआई करें। अब देखते हैं फसलों को गंधक की कमी से कैसे बचाएं। सभी प्रकार की फसलों में गंधक की कमी पूर्ति करने के लिए 2.5 लीटर जैव उर्वरक sulfur सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया को प्रति 1 हेक्टेयर में सिंचाई के साथ दें। दोस्तों, Sayaji seeds का ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।